नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अब इसे गुपता और आप देख रहे हैं इंडियानियुसका डिश्टल प्रेट्फॉर्म आज हम बात करेंगे लखेम पुर खीरी में पराली जलाने को लेकर जो खबर है उस विशे पर बात करेंगे लखीम पुर्खीरी पराली जलाने को लेकर के है तो लखीम पुर्खीरी में पुर्शासन जो पराली जलाने वाले किसान है उन पर सेटलाइट से नजर रख रहा है प्रशासन यतना सक्त है कि जो इसमें करमचारी या अधिकारी सनलिप्त होते हैं उन पे कारवाई भी की जाती है अभी तक लखीम प्रखीरी में साथ लेख पालों को निरंबित किया गया है और दो करमचारियों को हटाया गया है वही किसान जो है पराली जलाने वाले अभी तक कुल 21 किसानों का जो सच्टा है वो निरंबित किया गया है प्रशासन जो प्राली जलाने वाले किसान है उन पर पैनी नजर रख रहा है और लगातार जो प्राली जलावने को लेकर प्रशासन एलाउंस भी करवारा हर तरीके से सतरक कर रहा है किसान किसी तरीके से प्राली ना जलाएं वहीं दूसरी तरफ इसी कारवाई को लेकर के जो किसान है उन में कहीं न कहीं गुस्सा भी है कि जब किसान पराली नहीं जलाएगा तो क्या खरेगा लेकिन जो प्रशासन है वो किसानों को जो दूसरे सिस्टम बताता कि इस तरीके से अपनी पराली को खेत नहीं नश्ट कर स लेकिन जो प्रशासन है वो लगातार मुस्तेज रहता है छेतर में और पहलिन नज़र रखता है प्रशासन कि जो भी पराली किसान जलाएंगे उनके खिलाफ कारवाई की जाएगी तो ऐसे चाहे वो समाचार पत्र हो या किसी भी प्यर्ट फार्म हो सभी के माध्धम से इसको लेकर भी नाराजगी है कि जो सक्टा है वो निरस्त किया कर दिया जा रहा है तो ऐसे में लेकर जो किसान है वो भी काफी नाराज है क्योंकि लखीमपुर खीरी में अभी तक जितने किसानों लगबग ये किसान है उनका सक्टा निरस्त किया गया इससे पहले किसानों पर पराली जनालने को लेकर के जुर्माना भी लगाया गया लेकिन उसके बाद भी इस तरी के खबरे आ रही है कि पराली जलाने से जब परशासन मना कर रहा है तो किसान नाराजगी ब्यक्त कर रहे हैं कहीं किसान कह रहे हैं कि पराली अगर नहीं जलाएंगे तो इसको लेकर के परदर्सन भी करेंगे लेकिन प्रशासन भी अपने ताकत से भरपूर लगा हुआ है कि किसी भी कीमत पर जो किसान है उनको पराली जलाने नहीं दी जाएगी वो पराली जो है अपने खेत में ही उसको नश्ट कर सकते हैं लेकिन उसमें आग ना लगाएं